नमस्कार, एक बार फिर से आज प्राथमिक में बीएड अभ्यर्थियों की नियुक्ति को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में भी सुनवाई हुई है। आपको पहले ही बताया गया था कि इस मामले पर सरकार का जो जवाब था, उस हिसाब से बीएड फ़िलहाल के लिए अभी तो प्राथमिक में नियुक्त नहीं हो पाएगा। और आज ऐसा ही हुआ कुछ, और जो स्टे पहले का लगा हुआ था वो बरकरार रखा गया और इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट के अंतिम निर्णय के बाद ही फिर कोई आदेश पारित हो पाएगा लखनऊ हाई कोर्ट से या इलाहाबाद हाई कोर्ट से। इन सब के बीच NCTE से आज जवाब ज़रूर मांगा गया है, लेकिन NCTE अपना जवाब जब इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है तो हाई कोर्ट में क्या दाखिल करेगी? वो ऑलरेडी ये बात कहकर मैटर को सॉल्व कर देगी कि हम इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई कर रहे हैं और उसके बाद संभवतः अगली डेट लगेगी। मन, मतलब ये है कि जब तक अब सुप्रीम कोर्ट से फाइनल डिसीज़न नहीं आ, आ जाता है तब तक प्राइमरी में बीएड फ़िलहाल के लिए स्थगनादेश पारित रहेगा। और NCTE के पास दो रास्ते हैं। देखिए एक चीज़ समझ लीजिए कि क्राइटेरिया निर्धारित करने का या क्वालिफिकेशन डिसाइड करने का पावर कोर्ट का नहीं है। वो अथॉरिटीज़ जो होती हैं या जो मतलब डिसाइड की गई हैं जैसे NCTE को ये पावर है कि वो क्वालिफिकेशन डिसाइड करती है तो कोर्ट ये निर्धारित करते हैं कि वो प्रोसीजर का फॉलो हुआ है या नहीं हुआ है। राजस्थान हाई कोर्ट ने ये थोड़ी ना कहा है कि बीएड अभ्यर्थियों को आप प्राथमिक में नहीं नियुक्त कर सकते हैं। उन्होंने ये कहा कि आपने जो प्रोसीजर फॉलो किया है, जो प्रक्रिया अपनाई गई है, वो सही नहीं है। प्रक्रिया गलत अपनाए जाने के कारण उसको सेटिसाइड किया गया अट्ठाईस जून 2018 के नोटिफिकेशन को। तो मैंने तो आपको पहले ही कहा कि NCTE अगर चाहती तो सही प्रक्रिया अगर मान लीजिए हाई कोर्ट ने कहा कि गलत प्रक्रिया तो सही प्रक्रिया के तहत उसको फिर से इशू कर सकती थी, यानी दूसरा नोटिफिकेशन भी रिलीज़ किया सकता था। लेकिन NCTE ने सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट मैटर को लेकर गए, यानी NCTE को लगता है कि वो सच सही है। अब सुप्रीम कोर्ट भी राजस्थान हाई कोर्ट के आदेश को यही आगे करेगा कि क्या उसने सही दिया। अगर मान लीजिए राजस्थान हाई कोर्ट का आर्डर सही हो जाएगा, इसका मतलब बीएड प्राथमिक से 28 जून 2018 की के नोटिफिकेशन के आधार पर नियुक्त तो नहीं हो पाएगा तो NCTE नया नोटिफिकेशन भी जारी कर सकती है। बीएड अभ्यर्थी इस बात पर चिंतित न हो कि कोर्ट जो कह देगा वही होगा। नहीं, कोर्ट किसी भी चीज़ को सही या गलत डिसाइड कर सकता है, लेकिन यहाँ जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिसाइड करना है, ये डिसाइड करने का काम इस अथॉरिटी का है, जो अभी यहाँ पे पी एन सॉरी यहाँ पर NCTE का है, जो कि बीएड एक क्वालिफिकेशन डिसाइड किया जा रहा है प्राइमरी टीचर्स के लिए। तो क्या होना चाहिए प्राइमरी टीचर्स के लिए क्वालिफिकेशन, ये सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट नहीं करते हैं। तो NCTE के पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता जो अभी चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में जाकर अगर राजस्थान हाई कोर्ट के आदेश को गलत पाता है सुप्रीम कोर्ट, तो फिर 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन दोबारा से बहाल हो जाएगा। अगर मान लीजिए इस मामले पर NCTE यहाँ सुप्रीम कोर्ट से भी हार जाती है तो भी NCTE चाहे तो एक नया नोटिफिकेशन रिलीज़ करके फिर से बीएड अभ्यर्थियों को प्राइमरी के लिए मान्य कर सकती है। मतलब ये कहते हुए कि हाँ भाई, उनका पहले रूल सही से फॉलो नहीं किया गया था नोटिफिकेशन इशू करने में, अब सही से फॉलो किया जा रहा है। तो इस हिसाब से बीएड अभ्यर्थियों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ थोड़ा लेट होगा, जैसे मैंने पहले बताया कि अब नई भर्ती अगर उत्तर प्रदेश में इधर भी आती है, जब तक मामला सॉल्व नहीं होता तब तक के लिए तो प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थियों की नियुक्ति नहीं हो पाएगी। हाँ NCTE अगर कोई नया नोटिफिकेशन इशू करती है तो फिर सोचा जा सकता है, संभव हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल वर्तमान परिस्थितियों में बीएड अभ्यर्थियों को इंतज़ार करना होगा। ठीक है तो अब इंतज़ार करिए सुप्रीम कोर्ट से सुनवाई का, फाइनल जजमेंट आ जाए या फिर NCTE एक नया नोटिफिकेशन इशू करे, दोनों ही चीज़ें बीएड अभ्यर्थियों के हित की हैं, जल्द से जल्द हों तो बेहतर है। हाँ अब सरकार इस मामले पर थोड़ा आ, मतलब उस आ, पहले के जैसा गंभीर नहीं है, मतलब इस मैटर को जल्दी सॉल्व नहीं करना चाहती है, हाँ, क्योंकि यहाँ पर अभी फ़िलहाल कोई ज़्यादा नई नई भर्ती भी नहीं आने वाली। आप देख ही रहे हैं सरकार की कोई जो आगे की कार्य योजना है उसमें कहीं नई प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती की फ़िलहाल बात तो नहीं हो रही है। देखिए क्या होता है, जुड़े रहिए, जो भी अपडेट होगा आपको डिलीवर किया जाएगा।